नमस्कार दोस्तों, आज एक प्रश्न है जो subscriber ने पूछा है, वह है कि मेरा Mind आदी हो चुका है दुखी रहने के लिए और मैंने कई गुरुओं को सुना, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा है, इसका कोई सोल्यूशन है आपके पास? इस तरीके का एक कोई सवाल है जो बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल भी है, क्योंकि ये सवाल जो है ये कईयों का होता है पर हर कोई एक्सेप्ट नहीं करता इसको। कई लोग कहते हैं कि नहीं, हमने इनको सुन लिया, हमारा जिंदा जीवन सफल हो गया, तो वो मानते ही नहीं है, कट्टर फॉलोअर होते हैं वो। कुछ लोग होते हैं जो स्पेशली मेरे साथ ट्रांसपेरेंसी बना के रखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं तुरंत देख लेता हूँ, आप पकड़ नहीं पाओगे। आपको लगता है कि मैं आ, नहीं पकड़ पाऊँगा, ऐसा नहीं होता है। मुझे पता है Mind की स्टेट कैसे काम करती है, क्योंकि मैंने अपने Mind को देखा है। तो ये तो बात बिल्कुल सही है कि किसी के भी लेक्चर सुनने से I am definitely sure कि आपको कुछ क्षण का एक शांति या कुछ मिलता होगा, जिस वजह से फिर आपको अच्छा लगता है, लेकिन फिर वही चीज़ बैक टू स्क्वायर वन हो जाती है। तो क्या करें? और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि मेरे मेरे लेक्चर्स चाहे कितने भी अच्छे लगते हों आपको, मेरी वाणी कितनी भी अच्छी लगती हो, लेकिन कभी-कभी तो आप सुनते भी नहीं हो। कई कई लोग यहाँ पे मौजूद हैं जो हर समय नहीं बर्दाश्त कर सकते। उनका एक टाइम होता है Mind को समझने का। Mind एक समय अगर बहुत परेशान है या स्ट्रेस्ड आउट है तो उस वक्त कुछ भी सुनने का मन नहीं करता है। बात एकदम सही बोला है तुम, एक्सक्यूज़ मी। तो सबसे पहले तो यहाँ देखते हैं कि ये जो सवाल पूछा गया है, subscriber ने सवाल पूछा है, इस सवाल के तह में जाते हैं कि मेरा मन जो है हर समय शांत रहता है, अशांत रहता है, दुखों में मेरा नेगेटिव हैबिचुएशन हो चुका है, तो मैं क्या करूं? देखिए, पहली चीज़ तो ये देखना ज़रूरी है कि आपको दुख हो क्यों रहा है, ये पहले जानना ज़रूरी है सोल्यूशन लेने से पहले कि बीमारी हो क्यों रही है, कॉज क्या है, तभी तो हम उसके हिसाब से मेडिसिन दे पाएंगे आपको। हर चीज़ का इलाज आत्मज्ञान नहीं होता है, ये भी थोड़ा समझ, समझना ज़रूरी है। तो क्या है ऐसा आपके अंदर, क्या प्रॉब्लमेटिक है, क्या चीज़ें दिक्कतें कर रही हैं जिसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो पहले समझना एग्जैक्टली ज़रूरी है कि क्या ज़रूरी है, क्या आपको कुछ मिल नहीं रहा है, क्या आप चाहते हो।
क्या उसकी वजह से सफरिंग हो रही है? क्या आपने कुछ ऐसा सोचा था ऐसा होना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, तो वो नहीं हुआ, इस वजह से सफरिंग हो रही है? क्या आपकी कुछ अपेक्षाएँ हैं लाइफ को लेके, लोगों से, सोसाइटी से, समाज से, खुद से, स्वयं से? एक्सक्यूज मी, क्या है ऐसा, क्या प्रॉब्लमेटिक है? कुछ तो होगा। तो पहले ये जानना ज़रूरी है कि क्या प्रॉब्लम है। कि लेट्स से कि अगर आपके मन में आपने सब कुछ ट्राई कर लिया है और उसके बाद प्रॉब्लम हो रही है, मतलब रिलेशनशिप में भी जाके ये देख लिया है कि रिलेशनशिप में कुछ नहीं है, शादी करके ये देख लिया है कि शादी में कुछ नहीं है, या शादी नहीं किया तो रिलेशनशिप में ही देख लिया है पर शादी का समझ में आ गया है, आ, अपने पैशन को फॉलो करके देख लिया है तो पैशन में खुशी तो है बट वो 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 सरफेस लेवल की खुशी है, वो डीप वाली जो खुशी है वो नहीं मिलेगी। वो अगर आपने देख लिया है, हम क्या सोचते हैं हमें डीप वाली मिलेगी, ये प्रॉब्लम है। हैप्पीनेस जो है वो सरफेस लेवल की होती है और डीप लेवल की होती है, तो डीप लेवल की कब मिलने वाली है? क्या आपको शादी के बाद किसी से पाने के बाद, साथ पाने के बाद, कंपेनियनशिप, कॉन्टैक्ट, क्या आपके ये अंदर भ्रम है आपके अंदर? तो ये सब भ्रम ही है। अब आप कहोगे कि आपने बोल दिया भ्रम है, लेकिन मेरे को नहीं लगता, मेरे को संदेह है। तो यहीं पे वो इडियट की बात करते हैं जिसने आचार्य प्रशांत वाले कमेंट में नीचे किया था। उसने क्या कहा था? क्योंकि देखिए, जिस बारीकी से, अब इसको शायद आप मेरा स्वाभिमान समझेंगे, जिस बारीकी से मैं देख पा रहा हूं चीजों को, उस बारीकी से कोई नहीं देख सकता अभी तक जितने भी यूट्यूब गुरुज हैं। मैं आपको बताना चाहता हूं, इसका मतलब हो सकता है आप घमंडी समझे मेरे को, लेकिन ऐसा नहीं है। मैं कंस्टेंट कॉन्स्टेंटली मैं दुखों में रहा हूं, तो मैं उस वक्त as a fighter, as a योद्धा निकल के आया हूं और आज मैं कुछ बता रहा हूं आपको। तो मेरी कहानी जिस हिसाब से गई है पिछले कुछ पंद्रह वर्षों में, उसने मुझे काफ़ी कुछ सिखाया है। और एक चीज़ और भी आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे यूनिवर्स का सबसे अपडेटेड वर्जन कौन है अभी बाकी गुरुओं में? मैं हूँ। क्यों? जब भी एक बच्चा पैदा होता है, उसकी इंटेलेक्ट इंटेलेक्ट जो होती है, उसकी क्षमता जो होती है, जो पुरानी जनरेशन से होती है, वो डबल होती है। इसीलिए आप देखोगे कि दस साल के बच्चे मोबाइल चलाने लगते हैं, आठ साल के बच्चे, नौ साल के, छः साल के बच्चे मोबाइल चलाना जानते हैं, उनको पता है क्या है क्या नहीं है।
वहीं ओल्डर जनरेशन स्ट्रगल कर रही है। बच्चे कैची होते हैं। मैं आज बच्चों के साथ बैठता हूँ, मेरे कुछ स्टूडेंट्स हैं, मैं उनके साथ बैठता हूँ, I know their pickup sense. उनका पिकअप सेंस इतना अच्छा है जिसको मज़ा आता है पढ़ के। तो मैं भी उसी युवाओं की श्रेणी में अभी आ रहा हूं, लेकिन let's say कि मैं जब साठ साल का हो जाऊंगा, तब जो यूनिवर्स एक नया प्रोडक्ट निकालेगा, तब वो और इंटेलिजेंट होगा। तो उस प्रोडक्ट को अगर सही से दिशा दी जाए, प्रोडक्ट लगा रहे अपने उसमें, तो हो सकता हो मेरे से भी ज़्यादा ऑब्जर्वेंट हो, मेरे से भी ज़्यादा इंटेलिजेंट हो। तो मैं अपना घमंड नहीं कर रहा हूं, मैं बस ये कह रहा हूं कि मैं एक नया वर्जन हूं यूनिवर्स का। तो इसी वजह से मैं, मेरा एनालिटिकल माइंडसेट ज़्यादा सही है। लेकिन इसको मैं बार बार, क्योंकि मैं मुंहफट हूं, इस वजह से इसको मैं बाहर निकाल देता हूं। और जैसे ही इस चीज़ को आप बाहर निकालोगे ना, तो लोग सोचेंगे ये तो घमंडी है। तो ये, ये पहले समझना ज़रूरी है कि मैं, मेरा, मेरा तो नेचर है, बाई सेकंड नेचर वो है स्ट्रेट फॉरवर्डनेस। तो जैसा मैं अंदर हूँ वैसा ही मैं बाहर दिखाता हूँ। तो ये अंदर का कॉन्फिडेंस है, इसको घमंड ना लें। तो पहले समझना ज़रूरी है उस आदमी को जो कह रहा था आचार्य प्रशांत वीडियो के नीचे कि हमने इतने अनुभव ही, ही अगर करने थे तो हमारे वेदों में वो लिख के क्यों गए? वो तो यही बोल के चले जाते हैं अनुभव करो, लिख के क्यों गए? इतना हमारे पास टाइम नहीं है कि हम अनुभव करें, हमें उन्हीं से सीखना होगा। अरे एक घोंचू, अगर तुमको सामने बैठा दूं अभी मेरे और चार सवाल पूछूं, एक सवाल का जवाब तुम सही नहीं दे पाओगे, एक सवाल का जवाब। जब आप किसी भी चीज को पढ़ते हो, सुनते हो, देखते हो, अपने डिजायर को छोड़ दो। ये अगर मैं कह रहा हूं कि अपने डिजायर को छोड़ दो, इनको छोड़ दो, उनको छोड़ दो, ये भ्रम है। शादी में कुछ नहीं रखा भ्रम है, पैशन में कुछ नहीं रखा भ्रम है, पैसे में कुछ नहीं रखा ये भ्रम है। मेरी बातें नहीं सुननी है, ये मेरा सच है। आप भी उसी की तरह कर, उसी subscriber की, उस नॉन subscriber की तरह कमेंट कर रहे हो आप। ऑफ कोर्स उसने सब्सक्राइब नहीं किया होगा। वो क्या कह रहा है कि हमें अपने पुस्तकों को, वेदों को, शास्त्रों को पढ़ना है और उसी से सीख लेना है, क्योंकि वो लिखे ही गए थे सीखने के लिए। बात सही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि तुम्हें समझ में आ जाएगा, क्योंकि अगर पढ़ के ही समझ में आ रहा होता तो भगवत गीता आज हर कोई फॉलो कर रहा होता। जब भी आप किसी भी चीज़ को सुनते हो, पढ़ते हो, समझते हो, मेरे को सुनते हो, किसी दूसरे गुरु को सुनते समझते हो, you need to understand this that you will always have शक, स्केप्टिसिज्म, संदेह है। जब भी किसी वेद को पढ़ोगे तो संदेह बनेगा कि अच्छा ऐसा होता भी है कि नहीं होता। और वहां पे लिखा है अपनी इंद्रियों को वश में करो भगवत गीता में, तो आप कहते हो कि क्यों करें, अच्छा इस वजह से करो, नहीं नहीं नहीं, हो सकता है क्या सच में, हो सकता है सच में सेक्स में मजा हो, हो सकता है सच में सेक्स में सुख हो।
सत्य कभी भी बीच में बीच में रहता है, सत्य कभी लेफ्ट राइट नहीं होता। लोग मेरे वीडियोस पॉडकास्ट सुनते हैं क्योंकि उनको लगता है कि एक कोई आंसर मिलेगा, आंसर मिलेगा ही नहीं। जो आंसर मिलेगा वो आपको संदेह क्रिएट करेगा, आपके अंदर शंका क्रिएट करेगा, शक क्रिएट करेगा, स्केप्टिसिज्म क्रिएट करेगा। जो कुछ भी मैं बता रहा हूं वो अपनी मेंटल स्टेट को देख के बता रहा हूं। क्या आप अपनी मेंटल स्टेट में इसको देख पा रहे हो? अब देखने के लिए क्या चाहिए? ऑब्जर्वेशन चाहिए। ऑब्जर्वेशन जब कहते तो बात करते चींटी को देखते रहो। अरे घोंचू, चींटी को नहीं देखना है, चींटी को भी देखना एक ऑब्जर्वेशन है। ऑब्जर्वेशन का मतलब होता है अंदर क्या प्रतिक्रिया हो रही है, क्या एक्टिविटी हो रही है, मेरा शरीर कैसे काम कर रहा है। कुछ दिन पहले मेरे को लोग बोलते थे व्हाइट राइस मत खाओ, सॉरी व्हाइट राइस खाओ, व्हाइट राइस खाओ। कई लोग व्हाइट राइस खाते हैं, मेरे को आज तक व्हाइट राइस सूट नहीं किया। अगर मैं दो बार व्हाइट राइस खा लूंगा तो मेरा पेट गणेश जी जैसा निकल आता है। तो मेरे को कभी व्हाइट राइस सूट नहीं किया। लोग कहते हैं व्हाइट राइस खाओ क्या दिक्कत है, ऐसा नहीं है। लोग कहते हैं पिज़्ज़ा खाने से आ, पेट निकलता है, मेरा उल्टा है। अगर मैंने व्हाइट राइस खा लिया तो मेरा पेट निकलेगा। पिज़्ज़ा खाने से भी निकलता है, लेकिन व्हाइट राइस सबसे ज़्यादा नुकसान करता है मेरे को। अब बताओ, मोटे हो जाते हैं। मतलब मैं व्हाइट राइस खा ही नहीं सकता। मैं अगर खाऊंगा तो हफ्ते में दो तीन बार बस, रोज खा ही नहीं सकता। अब बताओ, अब ये मेरा ऑब्जर्वेशन है। अब बताओ इसके ऊपर कोई प्रमाण है आपके पास? आ जाए लाखों साइंटिस्ट आ जाए, ये आ जाए, वो आ जाए, दुनिया के सारे लोग आ जाए, व्हाइट राइस खाना चाहिए, ये खाना चाहिए, वो खाना चाहिए। मेरे को तो ब्राउन राइस भी सूट नहीं करता है। मैंने ब्राउन राइस भी ट्राई किया, ब्राउन राइस से भी ऐसा नहीं है कि पेट नहीं निकलता, उससे भी पेट निकलता है। मेरा मेरा साथ ऐसा है। हो सकता है मेरे किसी घर में, क्योंकि अब इसके पीछे हिस्ट्री है। मैंने शुरू से व्हाइट राइस अवॉइड किया है। मैं दूध को लेके लैक्टोस इंटॉलरेंट हूं, माइल्ड। मतलब क्या कि अगर मैंने दूध सुबह खाया, दूध पिया अगर, ये तो बंगाली की तरह बोल दिया मैंने, दूध खाबो, दूध मैंने अगर पिया तो बाय the time बारह बजते थे मेरे को you know loose motions लग जाते हैं। अब वो गंदे वाले नहीं लगते, बट स्टूल्स मेरे सॉफ्ट हो जाते हैं, तो मतलब लिक्विड रहता है वो सब कुछ। तो ये मेरे साथ है। मैं मैं फिर धीरे धीरे मैंने आदत डाली। आज मैं सुबह उठता हूँ तो आ, दूध के पहले कुछ खाना है या चाय के पहले साथ में कुछ खाना है, ऐसे डायरेक्ट चाय नहीं पी सकते। डायरेक्ट चाय पीने से लैक्टोज इंटॉलरेंट। तो ये सब मेरे साथ है। ये ये किसने ऑब्जर्व किया? कौन घोंचू ऑब्जर्व करेगा? साइंस साइंस आके ऑब्जर्व करेगी? मैंने ऑब्जर्व किया। तो ये शारीरिक ऑब्जर्वेशन है, शारीरिक ध्यान है। ऐसे ही धीरे धीरे आपको करना पड़ता है। अभी कुछ दिनों पहले मैं कोरोना काल में मणिपाल में था, आप विश्वास नहीं करेंगे, बहुत अच्छा एक आ, कमाल का वाक्य बताता हूँ। कुछ दिन पहले की ही बात है, तो मतलब दो तीन दो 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 हज़ार इक्कीस के शुरू की बात, दो साल पहले की बात है ऑलमोस्ट, या दो हज़ार बीस कह सकते हैं आप, हम्म, नहीं इक्कीस बीस इक्कीस व्हाटएवर जो भी है। मैं सुबह उठता था और धीरे धीरे मैंने देखा अपने अंदर कि मैं अगर खाना पीना खा के दूध दूध वगैरह चाय वगैरह खा के जाना हो तो मैं अपने क्लिनिक में यानी अपने कॉलेज में मेरा काम नहीं हो पाता था। तो वहाँ भी मैंने ऑब्जर्व नहीं किया था। जब मेरे अंदर साउंड ऑफ साइलेंस और ये सब चीज़ें आना चालू हुई तब मैंने ऑब्जर्वेशन चालू करी। उससे पहले से ही वो हो भी रहा था, लेकिन कभी मैंने ध्यान नहीं दिया। फिर ऐसे ही इक्कीस की बात है, जब ये तो 2017 की बात हो गई, अब 21 की बात बताता हूँ। मेरे को कोरोना हो गया। अब वो कोरोना से मेरा जो लिम्फ नोड है, यानी लेफ्ट साइड की जो गले की गिल्टी है, वो इतनी सूज गई कि ऑलमोस्ट वो कम से कम वो चार से पाँच सेंटीमीटर बॉल की तरह एक सूजा पड़ा था। मतलब पूरी की पूरी लिम्फ नोड मेरी सूजी हुई थी लेफ्ट साइड पे। अब मेरे को लगा मेरे को हो गया लिम्फॉइड कैंसर, क्योंकि सारे सिम्टम्स गूगल पे यही बता रहे थे कि मेरे को लिम्फ नोड कैंसर है। अब मैं पढ़ना चालू कर दिया कि लिम्फ नोड कैंसर कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं, ये वो। मैं गया डॉक्टर के पास, डॉक्टर के पास गया और वहाँ से मैंने अपना निकाला और आ, मतलब मैंने उनसे बायोप्सी बोली तो उन्होंने निकाला। वो बायोप्सी से क्या होता है, इंजेक्शन डालते हैं और कम से कम नौ बार इंजेक्शन को उन्होंने मेरे गले के अंदर डाला और निकाला। नौ बार वो जो नीडल होती है सिरिंज, उसको इंजेक्ट किया और उसके बाद उसको निकाला। आ, वो फिर लिक्विड गया टेस्टिंग पे तो पता चला कैंसर नहीं है।
उससे पहले काफ़ी चीज़ें और भी टेस्टिंग हो चुकी थी, जैसे कि नेज़ल में वो अंदर एंडोस्कोपी होती है, वो भी सब हो चुका था। बाद में जब मैं घर आया तो मैंने एक चीज़ नोट करी, क्योंकि मैं उस वक्त काफ़ी साधना पथ पे था। मतलब उस वक्त मेरी बॉडी धीरे धीरे साधना करते करते ना आपको क्या होता है, अभी आपको लगता है जैसे ये मैं हूँ, ये मेरा हाथ है और ये मैं हूँ और यही मैं हूँ, शक्ल देखोगे हाँ ये मैं हूँ, ये मेरा हाथ है, ये मेरा नाखून है, ये वो, मतलब बॉडी का अपनत्व तो एक लगता है। जैसे जैसे आप साधना पथ पे उतरते हो, मैं उस वक्त काफ़ी साधना करता था। I think I think I was at the peak of sadhana at that time three years back. आप विश्वास नहीं करेंगे कि मैं जब भी अपने आप को शीशे में देखूं, ऐसा लगे कि कोई और खड़ा हुआ है, और ऐसा लगता था मैं कुछ लेके चल रहा हूं अपने साथ। एक चीज़ है, ये धीरे धीरे सेंसेशन आने लगती है आपके अंदर। ऐसा लगता है कि मैं कुछ कैरी कर रहा हूं अपने साथ, कुछ एक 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 सामान है ये बॉडी की तरह जिसको मैं कैरी, ऐसा सेंसेशन आने लगती है। तो ऐसे में मैंने नोट किया कि मेरी बॉडी में इतनी सारी प्रतिक्रियाएं होती हैं और मुझे पता नहीं चलता। जैसे लिम्फ नोड स्वेलिंग हो गई और मुझे पता ही नहीं चल रहा है कि लिम्फ नोड स्वेलिंग क्या है, क्यों है। और फिर हम कहते हैं हम ये शरीर है। सोचो आप अगर शरीर हो तो आपको सब कुछ पता चलना चाहिए था कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, बट नहीं हुआ। सो, धीरे धीरे अगर आप सिर्फ ध्यान ही देते रहो, ध्यान ही देते रहो शरीर पे, तो शरीर में इतनी गतिविधियां होती हैं उसका सिर्फ दो परसेंट हमें पता चलता है। तो आप क्या हो, आप शरीर से कनेक्टेड थोड़ी हो, ठीक है। शरीर में अपने हिसाब से एजिंग हो रही है, कब हो गई, कब रिंकल्स आ गए, कब ये हो गया, कब ये हो गया, कब वो हो गया, कुछ पता नहीं चलता, कुछ भी पता नहीं। तो धीरे धीरे आप, तो चक्कर सारा का सारा ये है ना, जो इन्होंने subscriber ने क्वेश्चन पूछा है, इनसे एक डायरेक्ट क्वेश्चन है कि पहले दुख हो क्यों रहा है। अब आप कहोगे कि मुझे ये चाहिए, मुझे वो चाहिए, मुझे ये चाहिए, इस वजह से दुख हो रहा है, तो उसकी एक अपनी अलग इंटेलेक्चुअल सफरिंग है वो। लेकिन अगर दुख इस वजह से हो रहा है कि मैं बस हूँ और मैं बैठा हुआ हूँ कमरे के अंदर और उसी में मुझे दुख हो रहा है, तब एक अलग तरीके की आपकी अप्रोच होनी चाहिए। वो अप्रोच है साधना। आपको कुछ नहीं करना है, आप चुपचाप रोज कम से कम आधे घंटे बैठ के आंखें बंद करो, चुपचाप। मैं आपको एज it is बता रहा हूँ क्या करना है, सब कुछ छोड़ दो और कान में ईयर प्लग्स लगाओ और साउंड ऑफ साइलेंस को सुनना चालू कर दो और उस पर ट्राई करो जितना हो सके उसको सुनो, मतलब उसको चूसने की कोशिश करो। चूसो मतलब इन द सेंस जस्ट जो आपको जो ध्यान है वो उस पर रहना चाहिए, जितना हो सके उस पर ध्यान लेके जाओ। बार बार अगर आपका ध्यान हट रहा है तो ध्यान, तो उस पर भी ध्यान दो कि हट रहा है, अब वापस उस पर आ गए, हट रहा है वापस। धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते आप देखोगे, आप एक हफ्ते इसको कर लो, फिर आप देखोगे एक हफ्ते में आपको एक माइनर सी खुशी मिलेगी। वो खुशी जो है उसका कोई जोड़ नहीं है इस दुनिया में। उसको हम ब्रह्म सुख बोलते हैं, इसी को अमृत बोला गया है। वो अमृत का जब रिसाव होता है वो होने लगता है। I am sure कि इनकी एज जो है, जिन्होंने subscriber हैं, इनकी एज ऑलमोस्ट होगी 25 से 35 के बीच में, क्योंकि ये सब सवाल जो आते हैं ना, मैं दुखी हूँ, ये सब 27 के बाद आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि अब इस पर विश्वास आप शायद नहीं करोगे, अंदर पीनियल ग्लैंड होता है, वो डीकैल्सिफाइड हो गया, वो सख्त हो गया। इसी वजह से आदमी को कॉलेज के दिन याद आते हैं, चाइल्डहुड के दिन याद आते हैं, क्योंकि उस वक्त वो रसायन, वो जो केमिकल था, वो जो लिक्विड था, वो रिलीज हो रहा था अच्छे से। लेकिन जैसे आदमी 24-25 क्रॉस करता है, अब आदमी के अंदर बहुत कठोर स्टिफनेस आने लगती है, मसल स्टिफनेस। इसकी वजह से अंदर से जो रसायन है, वो जो पीनियल ग्लैंड है, उसके सिक्रीशंस बंद हो जाते हैं। उसको, उस सिक्रीशन को मेलाटोनिन कहते हैं। ये मेलाटोनिन संस्कृत में अमृत कहलाया जाता है। इसको पहले सही से करना जरूरी है, नहीं तो अननेसेसरी गुस्सा आता रहेगा, अननेसेसरी एंगर आता रहेगा, अननेसेसरी दुख आता रहेगा, और लाख तुम आत्मज्ञान ले लो, कुछ नहीं होने वाला, कुछ नहीं होने वाला, कुछ होगा ही नहीं। ये रसायन जब दिमाग में है, अब तुम्हारा जो फोकस है वो आत्मज्ञान पे होना चाहिए। धीरे धीरे आत्मज्ञान सबकॉन्शियस पे जाने लगेगा। अभी नहीं जा रहा है तुम्हारा आत्मज्ञान जो है वो सबकॉन्शियस पे इसलिए नहीं जाता क्योंकि ऊपर डर्ट है, क्योंकि नदी के ऊपर मैल जमी हुई है, कूड़ा कचरा जमा हुआ है, तो जो किरणें हैं, जो सनलाइट है, वो अंदर नहीं जा पा रही। अब जब वो अंदर नहीं जा पा रही है तो तह तक वो अंधकार है। जैसे ही वो किरण, किरण रूपी, सूर्य रूपी किरणें आपके नदी के सरफेस को चीरती हुई अंदर जाएंगी, तो आपके जो तह है, यानी जो चेतन है, जो डीप लेवल सरफेस है, डीप लेवल जो स्पेस है नदी के अंदर, वहां पे अंधकार की जगह प्रकाश हो जाएगा, प्रकाशित हो जाएगा। वो किस चीज से प्रकाशित? इस ज्ञान से। वो ज्ञान कैसे मिलता है? मेरी बातें सुनी या भगवत गीता पढ़ा, अपने अपने ऑब्जर्व किया, धीरे धीरे आप या तो बाहर से सुनो और अंदर से देखते रहो, तो धीरे धीरे ज्ञान आपको मिलता रहेगा। लेकिन ज्ञान काम नहीं करेगा शुरू में। शुरू में 2 से 3 साल मिनिमम आपको सिर्फ और सिर्फ साधना करनी है और साथ में ज्ञान लेना है। जितना हो सके उतना साधना करो। आधे घंटे से चालू करने का टारगेट बनाओ, 10 मिनट में उठ जा रहे हो तो उठ जाओ, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन एक चीज सोच लो, आज इस पॉडकास्ट से मैं तुमको बता दे रहा हूं, बैठे बैठे हो सकता है तुम्हें ये लगे कि मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए, मुझे ये मिल जाए, मुझे वो मिल जाए। अगर मेरी मानो तो उसको छोड़ दो, उसमें कुछ नहीं है।
आंतरिक सुख है सिर्फ और कोई सुख नहीं है। सोचो मैं सिंगिंग करता हूं, सिंगिंग मेरा पैशन, गायन, कितना मजा आता होगा कि अगर मैं गायकी करूं। आज मैं एज अ गायक तुम्हें बता रहा हूं कि कोई मजा नहीं है। क्यों मजा नहीं है? क्योंकि सरफेस लेवल की खुशी है, ऊपर ऊपर एक छोटी मोटी खुशी आ जाती है कि अच्छा लगा, ये हरकत लगा दी, वो लगा दिया, ठीक है, लेकिन तुम परेशान रहोगे। रात में तुम घर वापस जाओगे अपने कॉन्सर्ट्स को करके, शोज को करके, रात में तुम परेशान रहोगे अंधकार में। तुम्हें प्रेम संगीत से है, संगीत से प्रेम नहीं करना है, प्रेम इस सृष्टि से करना है तुम्हें। वो जो कमरे का, वो जो तुम्हारे घर का अंधकार है, उससे तुम्हें प्रेम होना चाहिए। वो जो सुबह तुम उठो, सूरज की किरणें देखो, वो प्रेम है। पेड़ों को देखो, उसको छुओ, वो प्रेम है। लौंडिया को छूना प्रेम नहीं है। प्रेम जो है वो सिर्फ और सिर्फ नेचुरल चीजें, जो नेचर की चीजें हैं, उनको, उनसे प्रेम होता है। एज आ नेचर तुम अपनी मां को देख रहे हो तब प्रेम है, एज आ नेचर अपनी गर्लफ्रेंड को देख रहे हो तब प्रेम है, लेकिन एज आ पति तुम देख रहे हो तो प्रेम नहीं है, क्योंकि वहां पे कंडीशंस है। तो ये शिफ्ट ऑफ इमेज होना जरूरी है। ये जो रसायन है, जो लिक्विड है, ये जैसे ही बरसेगा अंदर से, पीनियल ग्लैंड से सिक्रीशन चालू होंगे, आप मेरे पैर पकड़ लोगे आके। जो भी subscriber ने क्वेश्चन पूछा है, अगर मैं आपको अपना एड्रेस दे दूं तो आप भले ही तमिलनाडु में बैठो, आप फ्लाइट लेके आओगे, आप मेरे पैर पकड़ लोगे, कहोगे सर मैं आपके पैर छूने आके बस। वो कहोगे क्या क्या हो गया, क्यों पैर छूने क्यों आ रहे हो? सर बस मुझे नहीं पता, बस आपके पैर छूने हैं सर, आपने जो दे दिया ना वो कोई है ही नहीं। ये इस प्रकार का अभाव, इस प्रकार का भाव मेरे अंदर संदीप के लिए आया था। लेकिन धीरे धीरे वक्त बीतता गया तो वो साउंड ऑफ साइलेंस के रसायन की बात करने, करना छोड़ दी उन्होंने, बेनिफिट्स की बात करना छोड़ दी और साउंड को एज अ साउंड देखने लगे कि सुनते रहो, सुनने से क्या होगा, कोई कोई चीज़ क्यों सुनेगा भाई, इस दुनिया में कोई चीज़ निस्वार्थ है क्या? सब कुछ स्वार्थ है। मैं आपको बताना चाहता हूं, रोज एक हफ्ते बैठ के मेडिटेशन करो, एक आधे घंटे चालू रखो, दस मिनट या कोई दिक्कत नहीं, पंद्रह मिनट या कोई दिक्कत नहीं है, आधे घंटे रोज साधना करो। और क्या करना है, सब साधना छोड़ दो, पहले अपना ध्यान सांसों पे ले आओ।
ठीक है, अब क्या होगा, धीरे धीरे आप देखो, सांसों को ऑब्जर्व करोगे तो आप देखोगे आज लेफ्ट साइड से ज़्यादा सांस आ रही है, राइट साइड से आ रही है, कौन सा एक्टिव हो पड़ा है। कल लेफ्ट से आ रही थी। फिर धीरे धीरे ओम की तीन बार चार बार चैंटिंग कर लो। ओ अब जब ओम तुम बोलोगे तो मुंह में और हृदय में वाइब्रेशंस होंगी। इन वाइब्रेशंस को ओम को चैंट करते वक्त फील करो। ओ जितना नीचे से हो सके उतना नीचे से ओम को गाओ। ओम ये नहीं करना है, जितना नीचे से हो सके। ओ जितना नीचे से हो सके उतना नीचे, बेस अब हो जाए। अब क्या होगा, धीरे धीरे तुम प्रिपेयर्ड हो जाओगे। अब धीरे धीरे अंतर्मुखी होकर अंदर साउंड ऑफ साइलेंस को सुनना चालू कर दो, यानी जो अनहद नाद है। अब ये नाद जो है वो बहुत अलग अलग दिशाओं से बजेगा। लेफ्ट साइड से झेंगुर की आवाज़ आएगी, राइट साइड से झेंगुर, दोनों से आवाज़ आएगी, फिर बीच से आवाज़ आएगी, पीछे से आवाज़ आएगी, आगे से आवाज़ आएगी। जहाँ से भी लाउड आवाज़ आ रही है उस एक आवाज़ को पकड़ लो और वही एक आवाज़ सुनते रहो। फिर थोड़ी देर बाद किसी और आवाज़ को पकड़ लो, वो सुनते रहो। अगर पकड़ नहीं पा रहे हो, मान लो बहुत कंफ्यूजन है, नहीं पकड़ पा रहे हो, सिर्फ बैठे रहो, सारी आवाज़ों को रैंडमली सुनते रहो कि भाई इधर जा रहा है, उधर जा रहा है, ध्यान इधर जा रहा है, इस आवाज़ पे जा रहा है, उस आवाज़, जाने दो। धीरे धीरे आप देखोगे आपकी जो अंदर जो बहुत सारी आवाज़ें आ रही हैं, पे पे पू पू पी पी, मैं यहाँ पे थॉट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पे साउंड ऑफ साइलेंस की अलग अलग विभिन्न आवाज़ें होती हैं। एक है ईडा से आती है, ईडा नाड़ी और पिंगला नाड़ी, ये दोनों नाड़ियाँ जो हैं झेंगुर की रूपी में आवाज़ करती है, झेंगुर की तरह। और बीच की जो आवाज़ है वो सुषुम्ना नाड़ी है, वो आवाज़, आवाज़ अभी आपको नहीं आएगी। जैसे धीरे धीरे करते रहोगे, करते रहोगे, करते रहोगे, अलग अलग किसी को शंख सुनाई देगा, किसी को वाटर ड्रॉपलेट सुनाई देंगी, जो भी आवाज़ आ रही, किसी भी तरीके की आवाज़ आ रही है, उसको सुनना चालू कर दो। अगर उस पर एक बार ध्यान टिक रहा है तो टिकाओ, नहीं तो रैंडम सुनते रहो। ट्राई करो कम से कम विचार आए, मतलब विचार को कंट्रोल नहीं करना है, विचार से ध्यान हटा के साउंड पे ध्यान लाना है। विचारों को ये नहीं कहना विचार रुक जाए, विचार क्यों आ रहा है, विचार क्यों आ रहा है, और विचार आएंगे।
विचार आ रहे हैं, आने दो, अच्छा ठीक है, अभी मुझे विचार पे नहीं ध्यान देना है, अच्छा ये वाली साउंड आ रही है इस पर ध्यान देना, ठीक है, सुनते रहो सुनते रहो, दस पंद्रह मिनट करो, एकदम अंधकार में करो। कई मैंने देखा है लोग डरते हैं वो और लाइट के ऊपर कर, अरे लाइट में थोड़ी होता भैया, पागल हो गए हो क्या, एकदम अंधकार होना चाहिए। मैं तो कह रहा हूं कि एक ईयर प्लग लगा लो और जो मास्क होता है, कपड़े वाला मास्क, उसको लगा लो एज अ ब्लाइंड फोल्ड, बढ़िया काम करता है वो, वो ब्लाइंड फोल्ड की तरह काम करता है, और वो लगा लो और उसके बाद बैठे रहो, सिर्फ तुम्हें आंख बंद करके बैठे रहना है और अंदर जो भी साउंड आ रही है उसको सुनते रहो। धीरे धीरे जो तुम्हारी साउंड है वो हर तरफ से एकत्रित होके बीच में आने लगेगी, उसको सुषुम्ना नाड़ी की आवाज़ कहते हैं। जब ये आने लगे तो उस दिन मेरे को ईमेल डाल देना कि सर अब मेरे को बीच से आवाज़ आ रही है, तो समझ लो कि अब तुम्हारा जो प्रोग्रेस है वो लेवल टू पे आ गया है। इसके पीछे काफ़ी साइंस साइंटिफिक अप्रोच है, जैसे कि बहुत सारी आवाज़ें आने का मतलब है कि आपका माइंड जो है वो बहुत ज़्यादा रेस्टलेस है। झेंगूर की आवाज़ आ रही, पानी की आवाज़ आ रही, शंख की आवाज़ आ रही, ये आ रही, वो नो, बीच में एक आवाज़ आना चालू हो जाएगी, सुषुम्ना नाड़ी बोलते हैं। सुषुम्ना नाड़ी से एकदम बीच से आवाज़ आएगी, पी। एक टाइम आएगा जब झेंगूर की आवाज़ आना ही बंद हो जाएगी लेफ्ट राइट से, समझ लो प्रोग्रेस हो रही है। दस दिन इसको करो, फिर थोड़ा बहुत आपको आभास होगा कि हाँ यार कुछ चेंजेस आ रहे हैं। उन चेंजेस को ऑब्जर्व ज़रूर करना कि मेरे पहले क्या था और अभी क्या था। मैं कुछ चेंजेस ऐसे आएंगे जैसे पेड़ को देखोगे, मून को देखोगे, आपको कनेक्शन फील होगा, एक रस्सी बंधी फील होगी, सच में लिटरली एक ऐसा फील होगा कि it's not metaphorical, it's logical. धीरे धीरे आपका तो ध्यान है वो और रोज़ कम से कम पंद्रह बीस मिनट करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो, करते रहो। जो लोग कहते हैं हमें कोई फ़ायदा नहीं होता, आज तक हमने तीन महीने कंटिन्यूसली किया था, झूठ बोल रहे हैं। पहली बात तो उन्होंने किया नहीं, और अगर किया भी है, मैं आपको सच बताता हूँ, ये जो लोग हैं ना, मेरे भी कई ऐसे subscriber हैं जो कहते हैं कि व्हाट्सएप पे जुड़े हुए हैं, कहते हैं हमने किया था लेकिन हमें अभी भी कंपेनियनशिप चाहिए, कॉन्टैक्ट चाहिए, वो चाहिए। भैया ये तब करना है जब तुम्हें पता हो अच्छे से कि बाहर कुछ नहीं है।
क्योंकि वो वो जो थॉट है वो सफरिंग दे रहा है आपको कि मुझे लड़की चाहिए। जब मैंने चालू किया था तो मुझे एब्सोल्युटली क्लैरिटी थी कि बाहर कुछ नहीं है, अब कुछ नहीं है, हो गया, चार पांच रिलेशनशिप हो गए, कीबोर्ड खरीद लिया, हारमोनियम खरीद लिया, सब बजाना सीख लिया। मेरे को आज तीन इंस्ट्रूमेंट आते हैं, मुझे म्यूजिक प्रोडक्शन आता है, कंप्यूटर पे म्यूजिक बनाना आता है, गिटार आता है, कीबोर्ड आता है, हारमोनियम आता है, सिंगिंग आती है, रियाज किया, इतना कुछ, ये सब कुछ करके देख चुका था। अब आए, बैठ गए, चुपचाप बैठे रहो और तीन महीने बाद तुम मेरे को ईमेल करोगे, कहोगे सर आपसे मिलना है, कहाँ हुआ? मैं कहूंगा क्यों मिलना होगा? तो आपके पैर छूने। और मैं ये चाहता नहीं हूं, ये तो आप अगर आप ईमेल करोगे तो भी मैं आपको पैर छुआने नहीं आऊंगा। ये मत सोच लेना कि आप ये बोलो तो मैं आ जाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं बता रहा हूँ सिर्फ, ये इतना प्यार आ जाता है आपको, जो जो आदमी कुछ भी देगा ना, प्यार आ जाएगा। आज भी मेरे लिए अनहद नाद की ध्वनि जरूरी है, क्योंकि आज भी मैं इंगेज हो रहा हूं काफी। जब आप बार बार इंगेज होते हो दुनिया से तो रेस्टलेस हो जाता है मन। और इसके बहुत कुछ अभी लाभ है, मतलब मैं इसमें ज़्यादा डीप नहीं जाऊंगा, इसमें काफ़ी चीज़ें होना चालू हो जाती हैं जैसे जैसे आप गहराते जाते हो। एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन फील होना चालू हो जाता है। अभी एक्स्ट्रा सेंसरी परसेप्शन क्या है इसको, लेकिन ये अब प्रॉब्लम क्या है ना कि अगर मैंने इसको बताया तो लोग इसकी वजह से करने लगेंगे, इसकी वजह से नहीं करना। पहली चीज़ तो इसको करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत चाहिए, लेकिन चलो ठीक है मैं बता भी देता हूँ। सबसे पहले क्या होगा, कुछ सालों में, एक दो सालों में, किसी किसी के जल्दी भी हो सकता है कि आपका एब्सोल्यूट जीरो माइंड हो जाएगा, बैठते ही एकदम विचार शून्यता। अभी आपका विचार शून्यता एक सेकंड के लिए होती है, वो एक सेकंड पाँच सेकंड होगा, वो पाँच सेकंड दस सेकंड होगा, वो दस सेकंड एक मिनट हो जाएगा। आप सोचो एक मिनट तक आप बैठे हुए हो जीरो थॉट्स, क्या स्टेट होगी वो? वो जो स्टेट है वो आपके मन को, जो मन की वृत्तियां हैं, क्या बोलते हैं, चित्त वृत्ति निरोध, पतंजलि का डायलॉग है ये। चित्त के ऊपर, चित्त यानी जो कॉन्शियसनेस है उसके ऊपर वृत्तियां होती हैं, उसको निरोध करना है, उसका स्टॉपेज करना है। निरोध मतलब रोकना। कई लोग यहां कुछ और सोच रहे होंगे। तो चित्त वृत्ति निरोध, चित्त के ऊपर वृत्तियां, वृत्तियां मतलब क्या होता है? Activities of mind.
एक्चुअली विचार शून्यता से होता क्या है कि वो विचार शून्यता से आपको प्यार नहीं होता, विचार शून्यता से आपको सुख नहीं मिलता है। विचार शून्यता होती ही इसी वजह से है क्योंकि अंदर लिक्विड रिलीज हो रहा है, इसको अमृत बोलते हैं। अंदर अमृत का रसायन जो है वो रिलीज होना चालू हो गया। पीनियल ग्लैंड में फ्लेक्सिबिलिटी आ गई है, पीनियल ग्लैंड एक्टिवेट हो गया आपका। अब क्या होगा, वो रसायन रिलीज होगा और पूरे दिमाग में वो फैलेगा। और अगर आप क्वेश्चन करो, एक लड़की किसी से प्यार करती है, वो रसायन के लिए करती है। वो रसायन क्या है? ऑक्सीटोसिन। एक लड़का जिम जाता है, वो एंडोर्फिन है। एक आदमी योगा करता है, सेरोटोनिन। आदमी सो रहा है, मेलाटोनिन है। इस दुनिया में आदमी शादी नहीं करता है, इस दुनिया में आदमी ऑक्सीटोसिन चाहता है। इस दुनिया में आदमी हर तरफ आप कोई भी एक्शन ले रहे हो वो हार्मोन के लिए है। Ultimately it's all about hormone, forget about the source from which the hormone is created. Ultimately the trigger point is in, it is all trigger point, ultimately it is happening inside you. So धीरे धीरे आपका ये हो जाएगा। और पंगे मत लो ज्यादा। जैसे आपने मेडिटेशन कर लिया, फिर आप बैठ गए इंस्टाग्राम देखने। स्पेशली मेडिटेशन के बाद आपको क्या करना है वो बड़ा ध्यान देना है। तो इतना आप करिए, सब कुछ भूल जाए, ज्ञान व्यान से कुछ नहीं हो, ज्ञान से सुख नहीं मिलता है। फिर से मैं बोल रहा हूं, ज्ञान से सुखों का कोई कनेक्शन नहीं है, यानी जो शांति है उसका कोई कनेक्शन नहीं है। पतंजलि ने सीधा साधना पथ क्यों चालू किया? अब ये जो लोग हैं ना, ये बहुत सारे, अब जैसे कृष्णमूर्ति हैं, अब इन्होंने इंटेलेक्चुअल बातें चालू कर दी। अब इंटेलेक्चुअल बातें जो है उससे एक वो भी पद है, ज्ञान, ज्ञान का पद है, लेकिन यार वो पद ना सही नहीं है मेरे हिसाब से। इन सारे लोगों ने, sandeep maheshwari, कृष्णमूर्ति, ये जो अगेंस्ट बात करते हैं ना मेडिटेशन के, कि मेडिटेशन से कुछ नहीं होता ये वो, आपको मैं सच बता रहा हूँ, इन सब ने अच्छा खासा मेडिटेशन कर रखा है। इनकी हिस्ट्री उठा के देखो, इन्होंने शुरू में से मेडिटेशन ही किया है, फिर आके बोलने लगे कि मेडिटेशन से कुछ नहीं होता है। अरे भैया, पहले चलोगे तभी तो दौड़ोगे, कि पहले ही दौड़ने लगोगे? तो समझने की कोशिश करो, ये बहुत बारीक है। कई लोग इस पे बहुत गलत बोलते हैं कि उससे कुछ नहीं होता। किसी को मत सुनो, ये सबको सुनो। जो कह रहा सबने आपने करके देख लिया, अब मेरा करके देखो।
चुपचाप बैठो, रोज दस से पंद्रह मिनट का टारगेट बनाओ, आधे घंटे टाइम बनाओ, अंधेरा होना चाहिए, ब्लाइंड फोल्ड कर लो, आसपास लोग नहीं होने चाहिए, एकदम भयंकर घनत्व अंधकार, छत पे चले जाओ या कमरे में चले जाओ, जहां भी हो, मम्मी से बोलो कि भैया अभी मेरे को डिस्टर्ब मत करना, मेडिटेशन कर रहा हूँ, बंद कर लो, टीवी मत चलाना। मम्मी से अगर नहीं माननी थोड़ा प्यार से बोलना, मान जाएंगी। मेरे घर में तो है ऐसा, मतलब अब ऐसा नहीं होता है कि मम्मी किचन में काम कर रही हो तो मैं बोल देता हूँ कमरा बंद कर, तो कभी कभी होता है ऐसा, मतलब बोल देंगे मैं मेडिटेशन कर रहा हूँ, तो मम्मी बाहर रहती है, मम्मी ऐसे थोड़ी है कि अंदर ही आ जाएंगे, ऐसा थोड़ी होता है। ठीक है, थोड़ा सा रिक्वेस्ट करोगे हो जाएगा। खाना खाने से पहले करो, धीरे धीरे करते जाओ करते जाओ, मन जो है वो शांत हो जाएगा, धीरे धीरे शांति, धीरे धीरे धीरे। अभी नहीं होगा, तुरंत नहीं होता है कुछ, धीरे धीरे अपना वहां पे चालू हो जाएगा। तो इतना करो, जितने भी लोग यहाँ पे करेंगे आ, मेरे को ईमेल करें ज़रूर कि क्या हुआ क्या नहीं हुआ, और चुपचाप बैठ के बस साउंड को सुनते रहो, चुपचाप बैठ के, जो भी साउंड आ रहा है, बड़ा आ रहा है तो बड़े को सुनो, छोटा आ रहा है छोटे को सुनो, छोटे से बड़े पे जंप हो रहा है, बड़े से और बड़े पे जंप हो रहा है, बड़े से छोटे पे जंप हो रहा है। इसमें आप देखोगे वॉल्यूम होगा, किसी का वॉल्यूम ज़्यादा है, किसी का बारीक है, तो ज़्यादा वॉल्यूम वाले को पकड़ो, फिर कम वॉल्यूम, धीरे धीरे आप करोगे सारे साउंडें एकदम बीच में आने लगेंगी कुछ टाइम बाद। किसी को संग की आवाज़ आ रही होगी, किसी को वाटर ड्रॉपलेट्स आ रही होगी, व्हाटएवर जो भी है, सुनते रहो। I hope clear हुआ हो। Thank you, take care. ज्ञान में सुख नहीं है।